Hello guys, this is your YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। देखिए, आज एक बहुत ही ख़ास स्टॉक के बारे में चर्चा करने वाला हूँ, जिस स्टॉक पे आप अभी पोजीशन बनाने के कंडीशन पे हैं तो पोजीशन बना सकते हैं। ये स्टॉक यहाँ से आपको बहुत ऊपर जाता दिख सकता है। स्टॉक में एक कंसोलिडेशन फ़ेज़ चल रहा है। इस स्टॉक पे आप एक यहाँ पे देख पाएँगे कि यहाँ पे एक जो नीचे के साइड पे आया है ये स्टॉक, उसके बाद ऊपर जा सकता है क्योंकि इस पे है बड़ी बड़ी खबरें। और आपने अगर कल देखा होगा तो हमारे जो फ्यूल मिनिस्टर हैं और उन्होंने जो धर्मेंद्र प्रधान जी, उन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं कि आने वाले टाइम में पेट्रोकेमिकल्स ऑयल सेगमेंट में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होने वाला है और इस खबर से इस स्टॉक को डायरेक्ट फ़ायदा मिल सकता है। देखिए, ये इम्पैक्ट आपको हो सकता है दो चार दिनों में, दस दिनों में, पंद्रह दिनों में देखने को मिले और स्टॉक फिर भागने लगे तो फिर आपको पता नहीं चलेगा। मैंने आपको कल डेन नेटवर्क के बारे में बताया था, आज डेन नेटवर्क ने कितना का हाई बनाया आप जाके देख लीजिए, थर्टी टू से फोर्टी सेवन तक चला गया। सॉरी, डेन नेटवर्क ने, हैथवे केबल। और डेन नेटवर्क कहाँ पे था? लगभग एट्टी रुपीज़ पे था, नाइन्टी सेवन चला गया। ठीक है, तो ये अपडेट्स आपको पहुंचा दी जाती है, बट वीडियोस को आप स्किप करते हैं। यहाँ पे इस वीडियो पे मैं चर्चा करूंगा एक खास स्टॉक के बारे में जो मैंने अभी तक आपके पास कभी भी प्रेजेंट नहीं किया। बहुत ही बेहतरीन स्टॉक इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड। जी हाँ, कंपनी के फंडामेंटल्स के साथ साथ कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझना बहुत ज़रूरी है, तभी आप स्टॉक को सिलेक्ट कर पाएंगे अकॉर्डिंग टू द कंडीशन और गवर्नमेंट की जो डिसीजंस आती है उसके अकॉर्डिंगली आप स्टॉक को सिलेक्ट कर पाएंगे। देखिए, पेट्रोकेमिकल्स और फ्यूल इंडस्ट्री जो भी है और रिफाइनरीज, इसके रिगार्डिंग जो भी स्टॉक जुड़े हुए हैं और साथ ही टेलीकॉम सेक्टर के स्टॉक जो इक्विपमेंट्स बनाती है टेलीकॉम की, ये दोनों ही दिग्गज कंपनियां हैं और छोटे जितने भी कंपनियां सबों में तेज़ी देखने को मिलेगी। 5G के रिगार्डिंग जो आपका इक्विपमेंट्स है डेटा वाला, वो मैं आपको बाद में वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो पे इंजीनियर्स इंडिया को स्पेशली इसलिए मैंने सेलेक्ट किया कि ये leading engineering consultancy and EPC companies of hydrocarbon and petrochemicals. देखिए, इंजीनियर्स इंडिया कंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग काम करती है, लेकिन सेक्टर क्या है इनका? इनका सेक्टर है पेट्रोकेमिकल्स और रिफाइनरीज पे जो भी कंस्ट्रक्शन होता है, पाइपलाइंस का हो, रिफाइनरीज में और भी जो भी आ, काम होती है, वो कहीं ना कहीं इंजीनियर्स इंडिया को मिलता दिखेगा। गवर्नमेंट की हिस्सेदारी है, गवर्नमेंट की कंपनी है, तो कहीं ना कहीं इस कंपनी को बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है आने वाले टाइम में। फंडामेंटल्स बहुत ही ज़बरदस्त हैं, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। Returns on capital employed, return on equity, sales देख लीजिए, डिविडेंड यील्ड देख लीजिए 5.08। ये तो पुरानी डिविडेंड यील्ड है, अभी अगर देखिएगा तो 10% के आसपास में डिविडेंड यील्ड देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग 51% के आसपास में कोई गिरवी नहीं है। डेट फ्री कंपनी, बहुत ज़बरदस्त कंपनी दे रहा हूँ।
अभी आने वाले टाइम में हो सकता है ये स्टॉक आपको तेज़ी दिखा दे। अभी स्टॉक कितने पे चल रहा है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सिर्फ 73 पे माल अवेलेबल है। 73 पे माल को एक बार ज़रूर पकड़ने की कोशिश कीजिए। ये स्टॉक जैसे ही 80 और बिरासी के ऊपर निकलेगा, ये स्टॉक बहुत ही बेहतरीन मोमेंटम करेगा और उस कंडीशन पे 90 तक जाने का पूरा दम रखेगा। स्टॉक लो वैल्यू पे मिल रहा तो बहुत ज़्यादा नहीं तो कम से कम छोटा एक क्वांटिटी पे उठा लें। लॉन्ग टर्म के लिए भी स्टॉक बहुत बेहतरीन है। अभी मैं आपको एक ख़ास चीज़ दिखाऊंगा। सबसे पहले प्रमोटर्स की होल्डिंग देख लीजिए, किनका है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ये सभी चीज़ें आपको MARKET MOVER चैनल पे ही मिलेगी। पूरी डिटेल्स वाली वीडियो आपको कहीं नहीं दिखाई जाती है। देखिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की है ना प्रमोटर्स पे होल्डिंग 51%, और यहाँ पे आपको प्रमोटर्स होल्डिंग भी मैं दिखा देता हूँ 51.50, मतलब फुल्ली गवर्नमेंट की कंपनी है, कोई छेड़खानी नहीं होती है शेयर होल्डिंग्स पे, गवर्नमेंट की कंपनी है इसकी वजह से। देखिए एफ आई आईज़ की होल्डिंग्स देखिए कितना ज़बरदस्त होल्डिंग्स है, धीरे धीरे करके बढ़ा रही है। साथ ही इसका डिविडेंड देख के आप बहुत खुश हो जाएंगे। डिविडेंड बहुत अच्छा पे करती है और इस डिविडेंड के वजह से भी इस स्टॉक को देख सकते हैं आप। देखिए 2019 पे इन्होंने कितने का डिविडेंड दिया, 2019 पे लगभग लगभग पाँच चार रुपये का डिविडेंड दिया। 2020 में भी साढ़े तीन रुपये का डिविडेंड इसने दे दिया। तो dividend yield according to the price बहुत ही ज़बरदस्त है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि इस स्टॉक को अपने रेडार पे रखिए। आप शॉर्ट टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक को देख सकते हैं। अभी शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक आपको अस्सी रुपये और 80 के ऊपर गया तो नब्बे रुपये, ये दो स्टॉक, दो टारगेट्स आपको दिखा सकता है। और साथ ही देखिए कितना नीचे मिल रहा, 40% अपनी 52 वीक से नीचे मिल रहा। आप कभी हमारे वीडियोस पे कमेंट करते हैं कि स्टॉक की रैली स्टार्ट होने से पहले ही आप बताया कीजिए, तो ये वो स्टॉक है जो रैली से पहले आपके पास प्रेजेंट किया जा रहा, ठीक है। और सभी स्टॉक्स पे रैलीज रहती हैं, आप उस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं जिसके वजह से आपको दिक्कत होती है। कौन सा ऐसा स्टॉक है जिसमें आपने आ, हमारे चैनल पे जो भी अपडेट दिया उसके बाद वो स्टॉक चला नहीं है? बहुत ही कम होगा। Hundred percent, nobody is hundred percent perfect in stock market. Even किसी भी कंडीशन पे कोई भी हंड्रेड परसेंट परफेक्ट नहीं है। अगर हो जाता तो फिर, फिर तो वो गॉड कहलाता। इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा। Engineers India short term as well as long term बहुत ही बेहतरीन स्टॉक है। साथ ही अपनी स्टडी कीजिए, खुद की स्टडी कंप्लीट कीजिए, देखिए स्टॉक पे करना क्या चाहिए, डिसीजन लीजिए, क्योंकि ये आपका काम है, पैसे आपके हैं, ट्रेडिंग अकाउंट आपका है। आप अपने लैपटॉप में, मोबाइल स्क्रीन पे या फिर ब्रोकर्स को कॉल करके आप खुद से ट्रेड कीजिएगा, कोई कर नहीं देगा, ठीक है। तो इस हिसाब से आप अपनी स्टडी करके फाइनेंशियल एडवाइजर से हो सके तो सलाह लीजिए। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ इस स्टॉक को आप आ, ना नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिएगा, स्टॉक को याद रखिएगा इंजीनियर्स इंडिया को शॉर्ट टर्म के लिए 90 का टारगेट और लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बेहतरीन बिट है, उसके लिए टारगेट की कोई आ, सीमा नहीं है। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और हो सके तो अपने रिले अपने जो भी रिलेटिव्स हो, जो दोस्त हैं, दोस्त हो जो स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हैं उन तक शेयर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो। Thank you.